दोस्तों, आज के वीडियो से हम पता करने की कोशिश करेंगे कि निफ्टी और सेंसेक्स के अंदर क्या बॉटम बन चुका है, उसी तरह से गोल्ड और nifty ratio हमें क्या बता रहा है। अगर आप हमारे चैनल के रेगुलर व्यूअर है और हमारे स्टॉक मार्केट रिलेटेड वीडियोस को देखते हैं तो आपको पता होगा कि 28 नवंबर 2021 को वीडियो बनाकर हमने आपको क्लियरली बताया था कि निफ्टी के अंदर बॉटम नहीं बना है और निफ्टी के अंदर गिरावट उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज तक आ सकती है। आपने देखा ये दिसंबर महीने तक निफ्टी के अंदर उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज तक गिरावट आ चुकी है, यानी कि निफ्टी ने हमारा पहला टारगेट नीचे की तरफ हासिल कर लिया है। चलो अब ये वीडियो से पता करने की कोशिश करते हैं कि गोल्ड और निफ्टी का रेशो हमें क्या बता रहा है, उसी तरह से निफ्टी या सेंसेक्स के अंदर बॉटम बन चुका है कि नहीं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। दोस्तों, अभी जो आप वीडियो में देख रहे हो वो निफ्टी का डेली का चार्ट है। निफ्टी के अंदर दूसरी बड़ी सेलिंग यानी कि गिरावट आई थी 15 नवंबर 2021 के बाद। ये गिरावट जहां पर रुकी वहां से निफ्टी के अंदर एक अच्छा बाउंस भी आया और ये बाउंस जहां पर ख़त्म हुआ वहां से निफ्टी के अंदर फिर से एक बार एक बड़ी गिरावट आई और उस वजह से निफ्टी उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज तक नीचे आया था। ये 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास से निफ्टी में अभी एक अच्छा बाउंस आ चुका है। ये जो आखिरी गिरावट निफ्टी के अंदर आई वहाँ पर अगर हम फिबोनाची टूल का इस्तेमाल करते हैं तो हमें पता चलता है कि निफ्टी ने उसका 61.8% ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट पूरा कर लिया है और ये लेवल निफ्टी के लिए रेजिस्टेंस का काम अभी कर सकता है। उसी तरह से अगर हम 18 अक्टूबर 2021 से अब तक जो ये निफ्टी के अंदर गिरावट आई है वहाँ पर फिबोनाची टूल का इस्तेमाल करते हैं तो हमें पता चलता है कि 38.2% ये महत्वपूर्ण फिबोनाची लेवल आता है 17,250 के पास, यानी कि निफ्टी के लिए ये महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस बहुत ही पास में है। उसी तरह से निफ्टी अभी उसके 20, 50 और 100 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के नीचे ही काम कर रहा है, यानी कि आने वाले दिनों में ये तीनों एवरेजेस निफ्टी के लिए महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं।
उसी तरह से 17,190 से 17,240 का एरिया निफ्टी के लिए महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस का काम कर सकता है, क्योंकि ये पहले निफ्टी के लिए सपोर्ट का काम कर रहा था और ये सपोर्ट जैसे ही टूटा निफ्टी के अंदर 16,400 तक गिरावट बढ़ी थी। तो ये सपोर्ट आने वाले दिनों में अभी रेजिस्टेंस का काम करेगा। निफ्टी के लिए 17,620 सबसे महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस रहेगा, क्योंकि यही लेवल टूटने के बाद निफ्टी में एक बड़ी गिरावट आई थी और उसको निफ्टी ने फिर से एक बार रिटेस्ट किया और निफ्टी के अंदर वहाँ से फिर से एक बार बड़ी गिरावट आई। तो आने वाले दिनों में 17,200 से 17,620 का एरिया निफ्टी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस का एरिया रहेगा, क्योंकि यहाँ पर सभी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस आते हैं। उसी तरह से महत्वपूर्ण फिबोनाची के लेवल्स भी आते हैं और निफ्टी का महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस इसी एरिया में आता है। तो हमें लगता है आने वाले दिनों में निफ्टी इसी रेंज के आसपास कंसोलिडेट करेगा और आने वाले समय में उसकी जर्नी फिर से एक बार नीचे की तरफ शुरू करेगा। हमारा नज़रिया अभी भी निफ्टी के अंदर शॉर्ट टर्म में बेरिश का ही है, यानी कि मंदी का ही है। चलो अब bankNifty के बारे में पता करते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, bankNifty ये मार्केट का अभी सबसे कमज़ोर इंडेक्स है, क्योंकि bankNifty उसके सभी महत्वपूर्ण एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के नीचे काम कर रहा है। पिछले पाँच दिनों से bankNifty उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के नीचे ही बंद हो रहा है। आने वाले दिनों में अगर bankNifty चौंतीस हज़ार सौ के लेवल को नीचे की तरफ तोड़ता है और उसके नीचे जाकर बंद होना शुरू करता है तो bankNifty के अंदर गिरावट और बढ़ सकती है। आने वाले दिनों के लिए bankNifty के लिए पैंतीस हज़ार सात सौ का लेवल महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। चलो अब Gold/Nifty का रेशो देखते हैं और पता करते हैं कि Gold/Nifty का रेशो हमें क्या बता रहा है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, ये Gold/Nifty का रेशो का वीकली चार्ट है और Gold/Nifty का रेशो उसके 2018 के लो के पास वापस आया है और यहाँ पर सपोर्ट लेकर ये अभी ऊपर जा रहा है, यानी कि ये बता रहा है कि आने वाले कुछ समय के लिए Gold/Nifty को आउट परफॉर्म कर सकता है। उसी तरह से वीकली चार्ट के ऊपर आप एक क्लियर पॉजिटिव डाइवर्जेंस भी देख सकते हो। ये पॉजिटिव डाइवर्जेंस यही संकेत दे रहा है कि आने वाले कुछ महीनों के लिए Gold/Nifty को आउट परफॉर्म कर सकता है, यानी कि गोल्ड के अंदर निफ्टी से ज़्यादा रिटर्न आने वाले कुछ महीनों में बन सकते हैं। हम आपको बताना चाहेंगे कि जैसे कि हम आपको अक्टूबर 2021 से लगातार बताते आ रहे हैं कि हमारा नज़रिया निफ्टी के अंदर शॉर्ट टर्म बेरिश यानी कि मंदी का ही है और अभी आप वीडियो में क्लियरली देख सकते हो Gold/Nifty के रेशो के ऊपर पॉजिटिव डाइवर्जेंस बना है, उसी तरह से Gold/Nifty Ratio उसके 2018 के लो के पास से अभी फिर से एक बार सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। और अगर हम गोल्ड और निफ्टी को अक्टूबर 2021 से कंपेयर करते हैं तो हमें पता चलता है कि ये तीन महीनों के अंदर गोल्ड ने पाँच पॉइंट पिचहत्तर प्रतिशत का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, उससे उल्टा निफ्टी ने चार प्रतिशत का निगेटिव रिटर्न दिया है। निफ्टी के ऊपर हमारा शॉर्ट टर्म का नज़रिया बेरिश यानी कि मंदी का क्यों है, ये हमने आपको हमारे पुराने वीडियो से बताया है, वो हम आपको फिर से एक बार बताना चाहेंगे। जैसे कि हमने आपको हमारे पुराने वीडियोस में बताया है कि फेडरल रिजर्व ने जो कोरोना पेंडेमिक के समय बहुत सारा पैसा मार्केट के अंदर डाला था, वो पैसा अभी वो धीरे-धीरे कर कर निकाल रहे हैं। उसी तरह से 2022 के अंदर वो तीन बार इंटरेस्ट रेट को बढ़ा सकते हैं, जो कि निफ्टी के लिए अच्छा संकेत नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो ये फ्री का पैसा या फिर बहुत सारी लिक्विडिटी मार्केट के अंदर डाली थी, उसी लिक्विडिटी की वजह से ग्लोबल मार्केट्स के अंदर बहुत बड़ी रैली आई थी और वही पैसा अभी वो धीरे-धीरे कर कर बाहर निकाल रहे हैं। और ये शॉर्ट टर्म के अंदर हमारा नज़रिया इसीलिए निफ्टी के ऊपर बेरिश है। उसी तरह से फेडरल रिजर्व 2022 के अंदर तीन बार इंटरेस्ट रेट को बढ़ा सकती है और जब भी फेडरल रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया है, क्या होता है गोल्ड के अंदर, हमने कल ही वीडियो बनाकर आपको बताया है। उसी तरह से फेडरल रिजर्व का रेट हाइक और गोल्ड का रिलेशन हमने एक अलग वीडियो से भी आपको समझाया है। तो ये वीडियो का सारांश ये है कि हमें लगता है आने वाले और कुछ महीनों तक निफ्टी और bankNifty के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन चल सकता है और उसी समय पे गोल्ड आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.